अरे बच्चों, इस वीडियो में प्लस वन क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number 10 straight lines की एक्सरसाइज 10.1 कर रहे हैं। हमारे सामने question number 10, find the angle between x axis and the line joining the points 3 minus 1 and 4 minus 2। X axis देखिए, ये हमारा कार्टेशियन प्लेन में ये एक्स एक्सिस है हमारा एक्स एक्सिस, और दूसरी जो लाइन है 3 1, एक्स की वैल्यू 3, वाई की वैल्यू माइनस वन, मान लीजिए ये पॉइंट है। दूसरी x की वैल्यू 4 एंड y की वैल्यू माइनस टू, सपोज कीजिए ये हो गया हमारे पास। तो ये कह रहे हैं एक्स एक्सिस और इस लाइन के बीच में जो एंगल है, एक्स एक्सिस और इस लाइन के बीच में जो एंगल है, ये हमने फाइंड आउट करना है। अब एंगल का फार्मूला हमने क्या कहा था, m two minus m one upon one plus m one m two, this is tangent of theta. ये वैल्यू थी हमारे पास m two minus m one upon one plus m one m two. तो मुझे स्लोप चाहिएगा किस किस का, एक तो एक्स एक्सिस का, एक्स एक्सिस का स्लोप और दूसरा इस लाइन का स्लोप, वो हम निकाल लेते हैं। ठीक है, सॉल्यूशन देखिए, slope of, slope of x axis, भी स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस क्या होगा, आ, मैं इसको नाम दे दिया m one. M one means tangent of theta, tangent theta, theta क्या है हमारा जीरो, और ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो ये वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, tangent zero, zero, M one की वैल्यू मेरी क्या आ गई, जीरो आ गई। ठीक है, इसके बाद slope of line, slope of line joining A, A मान लीजिए हमने क्या ले लिया three minus one and B हमने ले लिया फोर माइनस टू, इसको मैंने नाम दे दिया M two, Y two minus Y one, Y two minus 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 क्या हो जाएगा plus, Y two minus Y one, X two minus X one, minus one upon one, that is minus one. M one ये हो गया, एम टू ये हो गया। Angle between x axis and line कौन सी बनी, ए बी, क्या होगा, tangent theta is equal to M two minus M one upon one plus M one M two, ये किया था हमने। ठीक है, अब क्या वैल्यू आएगी M two, what is M two, minus one, minus M one की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, zero, this is one plus M one हमारा क्या है, जीरो इंटू माइनस वन, ये तो जीरो ही हो जाएगा। ये वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, माइनस वन आ गया, माइनस वन आ गया, नीचे तो प्लस वन ही बचेगा। अब tangent theta is equal to, अगर माइनस वन है, वन वैल्यू किसके ऊपर होती है, टेंजेंट 45 पे होती है, टेंजेंट 45 पे। नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो हम इसको और कैसे लिख सकते हैं, tangent, tangent of 180 माइनस 45, ऐसे भी लिख सकते हैं हम tangent theta. Now theta is equal to, theta is equal to 180 minus 45, 180 minus 45 that is equal to 135। तो इनके बीच में जो एंगल बन रहा है वो हमारा कितना आ गया, 135। बहुत ही आसान सा था। चलिए अब इलेवेंथ क्वेश्चन करते हैं। Question number 11, the slope of a line is double of the slope of another line. मान लीजिए L one and L two, हमारे पास कोई दो लाइन है और उनके बीच में टेंजेंट भी दिया हुआ उन्होंने। सॉल्यूशन मान लेते हैं हम। लेट, ये कह रहे हैं एक लाइन का जो स्लोप है वो दूसरी लाइन का डबल है। लेट स्लोप ऑफ, हमने सेकंड लाइन का ले लिया, स्लोप ऑफ एल टू मैंने एम मान लिया, then slope of, slope of L one line क्या होगा मेरा, टू एम हो जाएगा। इसका स्लोप टू एम डबल दिया हुआ है। अब कह रहे हैं if the tangent of the angle between them, देखिए एंगल दोनों, यहाँ पे भी हमने एक बताया था थीटा और एक फाई, ठीक है, फाई की वैल्यू 180 माइनस थीटा, दोनों हो सकते हैं। तब जो एंगल निकाला था हमने टेंजेंट ऑफ थीटा, हम एक ही एंगल लेके चल रहे हैं, तो यहाँ पे वैल्यू दोनों ही हो सकती है। क्या होगा, M two minus M one upon one plus M one M two. तो यहाँ से पॉजिटिव और नेगेटिव मीन्स एक्यूट और ऑब्ट्यूज एंगल दोनों के हिसाब से हम करेंगे, एक बार प्लस लेके एक बार माइनस लेके। और टेंजेंट थीटा की वैल्यू उन्होंने कितनी दी हुई है, one by three. So one upon three is equal to M two हमारे पास क्या है, इसका हमारा एम हो गया, this is M two and this is M one. तो ये मैंने ले लिया M minus two M divided by one plus M into two M, ये होगा। इसको सोल्व करेंगे तो ये वैल्यू बन गई one upon three is equal to minus का M upon one plus two M square. But ये प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, that means plus minus minus M और one plus two M square. ठीक है, ये किसके लिए ले रहा हूँ मैं, देखिए एक अगर एंगल थीटा है तो दूसरा भी तो एंगल होगा उनके बीच में, और हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में इसको करवाया हुआ है कि एक प्लस का होगा तो एक माइनस का होगा। ठीक है, अब अगर हम दो केस हो गए हमारे पास, फर्स्ट, फर्स्ट केस में minus M upon one plus two M square की वैल्यू हमारे पास कितनी होगी, वन अपॉन थ्री मैंने प्लस, प्लस वाले के साथ ले लिया पहले, तो मल्टीप्लाई करूंगा यहाँ से मेरे पास ये बन जाएगी one plus two M square is equal to minus का थ्री एम, माइनस का थ्री एम। सो ये इक्वेशन बन गई हमारे पास टू एम स्क्वेयर, ये इधर जाके प्लस का थ्री एम एंड प्लस का वन is equal to zero. इसके फैक्टर बनाएंगे आप, Two m square plus का two m plus m plus one is equal to zero. इनमें से कॉमन लेके जब आप करेंगे तो टू एम कॉमन हो गया, एम प्लस वन, यहाँ पे सिर्फ प्लस वन कॉमन हो गया, m plus one is equal to zero. तो m plus one and two m plus one is equal to क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। यहाँ से एम की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन, और two m is equal to minus one means m is equal to minus one by two. अगर हमारे पास यहाँ से अगर मैं स्लोप निकालूँ, हमने स्लोप बताने हैं, तो स्लोप्स क्या क्या हो जाएंगे, स्लोप्स अगर माइनस वन होगा, माइनस वन तो दूसरा कितना हो जाएगा, माइनस टू हो गया, ठीक है। और अगर मेरा m हमारा क्या हो, माइनस वन बाई टू, एक अगर हमारा माइनस वन बाई टू होगा, इसका डबल करोगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, डबल करेंगे तो दो कंडीशन तो हमारे पास ये हो गई। अब second case, case number two में अगर हम इसको नेगेटिव लेते हैं तो minus of minus m upon one plus two m square, one plus two m square की वैल्यू किसके इक्वल होगी, वन अपॉन थ्री के, बट ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। So two m square plus one is equal to three m, इधर लेके आएंगे तो टू एम स्क्वेयर माइनस का three m plus one is equal to zero हो गया। यहाँ से फिर वही पहले की तरह इसके फैक्टर कर लिए हमने, प्लस का वन is equal to zero, इन दोनों में टू एम कॉमन हो गया, एम माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन कॉमन हो गया, this is m minus one is equal to zero, m minus one and two m minus one is equal to zero, m is equal to one, two m is equal to one, m is equal to one by two हो गया। अब स्लोप यहाँ से अगर m is equal to one होगा स्लोप तो क्या बन जाएगा, दूसरा क्या बनेगा, टू एम कितना हो जाएगा, टू हो गया, और m अगर वन बाई टू हो गया सो टू एम कितना हो जाएगा, वन। तो स्लोप के चार केस बन गए हमारे पास। स्लोप्स, पहला माइनस वन माइनस टू, या फिर minus one by two minus of one बन गया। तीसरा हमारे पास क्या बना था, वन बाई टू बनेगा तो वन बनेगा, और फिर one and two. There are four cases, ये चारों पॉसिबल है। बहुत ही आसान सा था। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करते हैं। Question number twelve, a line passes through x one y one and h k. If slope of the line is m, show that k minus y1, show that k minus y1 is equal to m into h minus x1. बहुत ही आसान सा है solution. Slope of line passing through X one Y one and H K क्या दिया हुआ है, एम दिया हुआ है। और स्लोप का फार्मूला हमारा क्या होता है, Y two minus Y one, Y two minus Y one upon X two minus X two minus X one, multiply कर दीजिए। So K minus Y one is equal to M into H minus X one, यही तो हमने प्रूव करना था, हैंस प्रूव। देखिए बहुत ही आसान सा था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।